हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel Pankaj Kumar ITI YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों ECIL के अंदर दोस्तों टेक्निक ट्रेड्समैन बी की वैकेंसी निकल कर आई थी। तो कुछ समय पहले उसकी वैकेंसी निकल कर आई थी, अभी उसके एडमिट कार्ड आ चुके हैं। तो दोस्तों अभी मैं एक एक करके आपको दिखा देता हूँ आपको कैसे एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। दोस्तों इसमें जो ट्रेड्समैन बी की चालीस वैकेंसी निकल कर आई थी उसका मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले तो आप सभी देख सकते हैं मैंने यहाँ पर E S I dot com dot co dot in खोला हुआ है, जो इसका मैंने होम पेज आपके सामने खोला हुआ है और इसका ये ऑफिशियल साइट है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा हम साइड में चलेंगे तो यहाँ पे करियर का ऑप्शन दिखाई देगा। करियर ऑप्शन पे जाने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है। दोस्तों अभी मैं इसको खोल लेता हूँ। तो आप सभी देखते हैं मैं अब करियर ऑप्शन पे आ चुका हूँ। यहाँ थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक ई रिक्वायरमेंट पेज का ऑप्शन दिखाई देगा। तो अभी मैं इस पेज को खोल लेता हूँ। तो ई रिक्वायरमेंट पेज पर चले जाते हैं। ई रिक्वायरमेंट पेज पर जाने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको काफ़ी सारी नोटिस दिखाई देंगे, काफ़ी सारी नोटिफिकेशन दिखाई देंगी। तो इसमें आपको एक बीच में दिखाई दे रहा होगा click here to download admit card और for written test for the postman post, जो कि ट्रेड्समैन बी की पोस्ट है उसके लिए दिया हुआ है, लिंक दिया हुआ है। अभी आप देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट नंबर ग्यारह दो हज़ार बाईस है, जो कि जून में निकल कर आया था। तो उसका अभी रिटर्न एग्ज़ाम हो रहे हैं। तो अभी मैं इसे ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। तो ओपन करके आप इसके एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के पेज पर पहुँच जाएंगे। यहाँ आपको साइड में डाउनलोड एंड प्रिंट, तो यहाँ से आपको करना है। अगर आप इसके इंस्ट्रक्शन पढ़ना चाहते हैं रिटर्न टेस्ट में क्या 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 नहीं है, वो अभी मैं आपको दिखा दूँगा। तो अभी मैं पहले आपको डाउनलोड करने के लिए बता देता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद आप इसके डाउनलोड पेज पे पहुँच जाएंगे। तो यहाँ पे डाउनलोड पेज पे पहुँचने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर दिखाई देगा। तो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। एक ही एडवर्टाइजमेंट मांगेगा, वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। अभी मैं दिखा देता हूँ। तो अभी मैंने इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर फिल कर लिया है और उसके बाद मैंने पोस्ट का नेम भी सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों जब आपने फॉर्म अप्लाई किया होगा तो आपको एक कैंडिडेट आईडी मिली होगी, जो कि रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर कोई भी आईडी मिली होगी, वो यहाँ पे आपको फिल कर देनी है। उसके बाद अपना यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आपको यहाँ पे प्रिंट आउट कर देना है। तो प्रिंट आउट करने के बाद आपको इसका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा।